लेट पॉस्टीड फदर अब जो आगे एक वह है चेंज परसेंटेज ठीक है परसेंटेज अफेंज या चेंज परसेंटेज ओके पॉमली जैं और कुछ भी नहीं है परसेंटेज अगर आपको फाइंड करना है तो आएगा चेंज इन वैल्यू अपन ओरिजिनल वैल्यू इंटू ये आएगा पर संडेज अफेंगर या चेंज परसेंटेज आएगा चेंज इन वैल्यू अपन ओरिशनल वै्ल्यू इंटू 100 ओके सिंबल सा एक्जांपट ले लिजे ही स्लावल ले लास है मैं ने बताएघा मम świat में में पंप करा मा मा मैं मैं या करते हैं लेकिन कुछ आगए इस साल गलें फिर आपने नेक्स्ट आ नेक्सिट पार का जब फारिनल किया कि इस था ले नहीं है तो इस साल रिट हो गया ट है तो मतलब क्या थी पहले वो चेंज घुगई जो पहले वैली थी वह क्या उगई नेख चेंज इन वैल्यू ठीक है अब चेंज इन वैल्यू कितनी है इडिस यस हो मच रुपीज रुपीज के पॉइंट विसे कितना चेंज है 500 500 कैसे रुपीज के पॉइंट विसे चेंज 50,000 आपने पहले कार की कीमत निकाले थी वह 5,000 थी अब जब कार की कीमत निकाले तो 5,000 थी ठीक है इसका अध़ चेंज इन वैल्यू रुपीज के पॉइंट वैल्यू कितना है 50,000 थीक है चेंज इन वैल्यू कितना है 50,000 ओके के लिए अब यह चेंज एक दूसरे वे से भी फाइंड आउट की जा सकते है और वह है परसंडेज चेंज कि कितने परसंड से चेंज हुई वैल्यू थीक है तो अगर आपको वह वैल्यू कैल्कुरूट करनी है तो आप कैस परसंडेज चेंज यहाँ आप आएगा चेंज इन वैल्यू चेंज इन वैल्यू हो गया 50,000 अपन ओरिशनल वैल्यू ओरिशनल वैल्यू वह रहेगी जो पहले थी ठीक है और ओरिशनल वैल्यू पहले क्या थी इट वास्पाइब लैक होके एंड कि यहें तो कोई डाएक बता सकता है परसंडेज चेंज कितना होगा कि कीए तो इस दृते नए बैड़ बहुत ज्यासा हो गया परसंडेज चेंज 50 बहुत ज्यासे हो गया चेंज वैल्यू जो और हुआ है और हम प्सक्राइब एशनल नार हो रही है ठीक है? और original value जो थी वो 5 lakh थी ओके? जो original value थी वो 5 lakh थी into 100 ठीक है? आप cancel करो 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 1 5, 5, कितना हो गया? 10% value कितनी होगी? 10% कि लिए तो percentage change percentage change 10% है जबकि actual value जो है वो 50,000 से vary कर रही है ठीक है? यह है difference यह है difference तो change दो दरा से consider किया जाता है एक change in value किया जाता है और एक change in percentage ठीक है? अब देखिए suppose 10 रुपीज है किसी की value ठीक है? बिलकुल concept को ध्यान से समझीएगा ठीक है concept समझना आ गया ना फिर इसे solve करना मनला problems को solve करना easy रहता है 10 रुपए value है किसी चीज की ठीक है? और मालेज़े एक 6-7 मेने के बाद उसी चीज की value ग्यारा रुपए हो ठीक है? उसी चीज की value कितने हो ग्यारा रुपए है? कितने रुपए बढ़ गए? कितने रुपए बढ़ गए? रुपए रुपए value एक रुपए ठीक है? दो रुपए कैसे बढ़ गए अभी? एक रुपए बढ़ गया ठीक है? अब जब आप कहोगे एक रुपए तो बढ़ा है कौन सी बढ़ी बात है? यही कहाज आता है ठीक है? अब percentage में value कितनी हो गई लिए 10 पर संथे यहां पर कितने होगई 10 परसेंट क्योंकि study इन वैल्य जो है वन आप और जिरो आरगा एन्टु हांडेट परसेंट ठीक है तो जीरो और जीरो कट हो घट हो किया यहां पर भी चेंज 10 परसेंट थे कि अब अगर इस केस में कहा जाये गजेंग Però की किमत पचा सवार बड़ें और वहां क्या करें एक रूप्या तुम पड़ा है हैं कि लेकिन अगर आहप देखो तो ढर्ला की परशेंद कितना है मोई टेन परसेंट के फारट चेंट इस कितना है टेन performaier कि यह यह अग्याद चैंज टैन परसंट यह दचेंज इस टैन परसंट लेकिन वैल्यू के पॉइंट आवी से यहां आपके मुझे शब्त क्या निकले का एक ही रूपया बढ़ा है और यहां क्या निकले का पच्चास अजार बढ़ गए है यह सब नो कि यह ठीक है तो चेंज वैल्यू स्वरी चेंज परसंट जो है ना वह हमेशा जो ओरिशन वैल्यू है उसके बेसिस पर कैल्कुलेट की जाती है ठीक है एनियों फॉर्मलाइज दिस आजकल जो प्रॉडक्स सेलिंग कंपनी से बहुत हुशार हो गए है ठीक है वो कभी भी आपको यह नहीं बताते हैं कि कितना अमांट बढ़ा है वह आपको परसंटेज वाइस बताते हैं कि इतना परसंट बढ़ा और इंसान वह परसंटेज देखके उनको लगता है कि चलो इतना फ्री या इतना बड़ा यह ठीक है वो इसमें देखते हैं ठीक है अगर आप उसकी एक्चुल वैल्यू देखोगे तो वहां प्रॉलम है लास्ट करास में एक्जांबल दिया था ना मैंने 50 ग्राम का तूथपेस्ट है और 20 परसंट बढ़ा के दे रहे हैं 50 ग्राम का चेंज इन वैल्यू अगर फाइंड करना है तो चेंज इन वैल्यू आएगा परसंटेज चेंज इन्टू ओरिजनल वैल्यू यहीं से अगर आपको चेंज इन वैल्यू फाइंड करना है तो आएगा परसंटेज चेंज इन्टू ओरिजनल वैल्यू के लिए यह हो गए चे आपको मैं दूसरी चेंज बताता हूं है कि आपको मैं दूसरी चेंज बताता हूं कि आपने एक नया मोबाल लेंगे अपने मोबल का प्राइज है वो सब्सक्राइब लुपीस है ठीक है अपने ड्रॉप ओट कर जा कि छोड़ो यार अभी नहीं लेंगे ठीक है कि कुछ समय बाद एक छे मैंने बाद आपने फिर सर्च किया से मोबाई और अब उस मोबाईल का जो प्राइज है वह मान लीजिए कम होके कुछ ठीक है करिव अगया तो यहां पर चैंधर करीभ आगया तो यहां पर यहां मॉबाईल का प्राइस कम होके क्यों के शह मैंने के अंदर यह फिछ मैंने यह फोटा सा तो कि जो स्पेसिफिकेशन है आज वह एकदम से लगने लगे अब कंपनी के पास तो अपना स्टॉक है उन्हें तो मोबाइल बेचना है रेट कम करके बेच दिया तो क्या हो गया वैल्यू डाउन हो गई तो यहां पर भी चेंज इन वैल्यू आएगा यहां पर क्या आएगा दो possibility जई एक इन्कीरीस परसंटेज और एक है decrease परसंटेज अब जो आएगा वह रहेगा को कि इन्कीरीस परसंटेज यह च्छक्य है इन्कीन वैल्यू अप व उरीजिनल वैल्यू इंटू 100 परसेंट ठीक है और यहीं से अगर आप इंक्रीजिन वैल्यू फाइंड कर रहे हो तो आएगा इंक्रीज परसेंटेज इंटू ओरिजनल वैल्यू और सेम वे डिक्रीज के लिए आएगा DECREASE % Иह आएगा DECREASE IN VALUE अपन ORIGINAL VALUE INTO 100% या फिर DECREASE IN VALUE इस इक्वल टू डिक्रीश पर्संटेज इंटू ओरिजनल वैली ओके यह यह पर इंक्रीश पर्संट और यहां पर इंक्रीश वैली क्यों है यह मतलब दो बाते की हुए ठीक है कॉश्चन में आपको जिस साफ से प्रॉलम दिया है उस साफ से आपको वर्काउट करना पढ़ेगा ठीक है कहीं पहे आपको कमोडियीज में इंक्रीश परसंटेज दिया रहेगा और इंक्रीश कितने रुपए से हो रहा है यह अपको फॉ करना है तो फिर यह वाला अपलाए करोगी similarly आपको इन के लिमाए करना है ठीक है अगर सब्सक्राइब को चैंज ये अनी डाउट इन अब इसे में आगे प्रसीड करते हैं और इसमें हम चलते हैं प्रॉफिट लॉस परसंट विभी वैसर ूसके जो फॉर्म्ली वह आप लोग च्टैंडर्ड में भी देख चुके हैं को सेबसें के कॉंसेप्ट का ही मॉडिफिकेशन है। अब च्टैंडर्ट क्या होता है profit is selling price minus cost price profit percent क्या होता है profit percent होता है profit upon cp into 100 ठीक है एक और बात है profit आप ऐसे भी फैंड कर सकते है profit is equal to profit percent into cp cost price अब बिल्कुल ऐसे ही loss के लिए है loss जो है loss है cp minus sp loss के के समें cost price जात होता है selling price कम हो जाता है loss percent जो है loss upon cp into 100 ठीक है और loss को calculate करने का एक formula ये भी है कि आप loss percentage into cp कर सकते है loss percentage into cp ये formula कब अपला होता है जब commodity के लिए selling price cost price दोनों दिये हुए है ठीक है ये formula जब आपको profit पता है ठीक है cost price पता है तो आप profit percent find कर सकते हैं और ये काब apply करोगे जब आपको cost price दिया है profit percent दिया है लेकिन selling price आपको पता नहीं है सेलिंग प्राइस पता होगा cost price पता होगा तो डार है ये formula अपलाय कर दो profit करने के लिए लेकिन आपको cost price दिया हुआ है और profit percent दिया है लेकिन selling price नहीं दिया हुआ है तब आप profit यहां से ऐसे fund कर सकते हुआ and similarly for loss विरसे आपको seven stand में भी दिये गए थे yes any doubt in these formula कि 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 कू कि क ओके पिर इसमें एक और पॉंसेट जो इस साल एड़ हुआ आपका वो है डिसकाउंट डिसकाउंट मेरे साथ से वर्ड तो सुना हुआ होगा ठीक है 100 परसें आप लोगों ने सुना होगा येस किसी को पता है डिसकाउंट क्या होता है अगर सुना है तो कब सुना है कहां सुना है प्रैक्टिकल एक्जाम्पल हुआ होगा आपके साथ ठीक है अगर आप वो शेयर करने साथे तो कर सकते हो डिसकाउंट ऑफर सेल शॉपिंग मॉल्स में ठीक है या फिर एक कॉमर्स वेबसाइट जो रहते हैं फ्लिपकार्ट अमेजॉन वहां पर भी आपने वर्ट सुने होंगे ठीक है या फिर कभी इसक साथ गये होगे किसी शॉप में ठीक है अगर आपानृश शॉप में गए हुए है तो वहां पर आपने कोई चीज पर्केस कर नहीं है वहां आपने पूशा होंगा की जिसका प्राइस यह देकिन डिसकाउंट क्या रहेगा तो डिसकाउंट एवल्यज़उन से between the marked price and selling price. Discount, it is the difference between the marked price and selling price. जो marked price है, वो, और जो selling price है, वो. इन दोनमे जो difference है. difference between the marked price and selling price. That is the discount. ठीक है, suppose आप गए किसी शॉप में, वहां पे आपने कोई एक चीज परचेस की, आपको वो चीज पसंद है, आपने परचेस की, किसी बच्चे के लिए गिफ्ट आप परचेस कर रहे हैं, और वहां पर इसका प्राइस लिखा हुआ, 800 रुपीज. आप कहोगे, गिफ्ट तो मुझे पसंद है, लेकिन प्राइस मुझे ज़्यादा लग रहा है, इसमें क्या काम हो सकता है, आप बताइए. आप कम 10% डिसकाउंट दे देंगे, और प्राइस 720 हो जाएँ, आपने का 720 इससे पूरा साथ से लगा, 20 रुपए पर क्यों ले रहा है, अब उन्होंने का कि ठीक है, उन्होंने आप से 70 रुपए लिए, तो मार्क प्राइस 800 था, और आपको जो उन्होंने सेलिंग प्राइ अब इस डिसकाउंट का भी परसेंटेज होता है, ठीक है, तो डिसकाउंट परसेंट क्या होता है, डिसकाउंट परसेंट क्या होता है, डिसकाउंट क्या होता है, डिसकाउंट परसेंट होता है, डिसकाउंट परसेंट होता है, डिसकाउंट अपन सेलिंग प्राइस इंट to 100 discount selling price पूछ पिलिए आजाएगा टीक है तो discount की form में discount upon selling price into 100 आएगा जिसना discount दिया गया upon selling price into 100 यहां भी आप देख सकते हो इसमें CP था इसमें भी CP था ठीक है लेकिन इसमें सा नहीं है अगें discount आप reverse वे में अगर calculate करना चाते हो तो discount यह calculate होगा मैं यहां लिख रहा हूँ, reverse way में discount, it is equal to discount percent into selling price, यह वोगा discount percent into selling price, इस तरह से भी आप calculate कर सकते हो, ठीक है, ओके, इस तरह से आप calculate कर सकते हो, discount, basically difference between the marked price and the selling price, discount percentage हमेशन selling price प् mythology कर आएगा, यह formula कमोडिटी की selling price पता है, discount कितना दियागया, वो बता है, तब आप यह formula करोगे, और यह formula कब अपको कमोडिटी की selling price पता है, और discount percentage कितना दियागया, वो बता है, marked price नहीं है,ました e. है तो सेलिंग प्राइस पता है और इतना डिस्काउंट परसेंटेज परसेंटेज में इसकांट किसना जेंग वह बता है वह अच्छा पी डिस्काउंट केलकुलेट कर सकते हो एस अनीडाउट इस 47 ग्रेट ग्रेट आपके क्लास के बहुत अच्छी है कि आपके क्लास में है और 47 दिखा रहा है तो मैं अपने आपको तो भी 46 प्रेजेंट है इस वक्त एपसेंट है या हो सकता है नेटवर्क इश्यू जैसे लिव आउट हो गया हो ठीक है आप नोटन करते रहिए और वाट्सएप ग्रूप में डाल दिजेगा जो एट सी का मैथ कौन-कौन प्रेजेंट और कौन-कौन एपसेंट था ठीक है यह प्रोसेदिंग टू एक्साइज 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 एट पॉइंट टू अज़र्टस है इसे मिव एक्साइज 8.2 को एक्साइज एक्साइज एट पॉन्ट टू हुआ है अग कि इस तुम्हार प्रेंग कोई पेपर होगा श्मी ते हमने प्रोंग कोई पेपर होगा कोई नोटिफिकेशन आये गया पेपर से रिलेटेड अपके गुरुप पकरा में कोई नोटिफिकेशन आये पेपर से रिलेटेड क्योंकि मैं तो बिल्कुल हैरान हो गया सुनके अभी ओके नाव सी एक्साइस 8.2 टाइंग है अभी खोड़ा समय है मैं पर्सक्वेशन देखिए इजी है मैं गौट टैन परसंट इंक्रीज इन इस सैलरी इस न्यू सैलरी इस रुपीज 1,54,000 वाला कोशें नहीं है इसमें क्या दिया है मैं गौट 10 परसंट इंक्रीज इन इस सैलरी ठीक है तो इंक्रीज परसंट 10 परसंट इन इस सैलरी इस न्यू सैलरी जो है वो रुपीज रुपीज 1,54,000 है ओके इस न्यू सैलरी इस रुपीज 1,54,000 वाला को इसकी ओरिजनल सैलरी करनी है जो कि रुपीज एक्स हम कंसिलर करेंगे चले आप लोग पर ले ट्राय करके देख अब को मैंने इतना फॉर्मली इस बताया एक्स्प्रिंट किया आप लोग को ले ट्राय करो आप है अब कर दूंद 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 ठीक है बरी गुड़ आंसर आ रहे हैं नवी सबसे बढ़े इंक्रीज परसंड आपको टैन परसंड दिया है तो इंक्रीज इंस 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 x मतलब 10 upon 100 into x आ गया यह आ गया 1 upon 10 x ठीक है यह है increase in salary ठीक है अब देखें new salary क्या होगी new salary होगी original salary plus increase in salary तो original salary कितनी थी x और जो increase हुआ salary में वो कितना हुआ 1 upon 10 x यह और new salary बनी कितनी 154,000 कितनी बनी अब आप इसे solve करो यहां पर x जो है यह 1 by 1 है और यह 1 by 10 है fraction में आ गया ठीक है तो जब fraction में आता है तब दोनों का डॉनाटर सेम होना चाहिए यहां पर डॉनाटर सेम नहीं है तो आप LCM लेके डॉनाटर सेम करोगे तो LCM आएका 10 जिस विए 10 x प्लस x अपॉन 10 यह हो गया 154,000 इंटू 10 इस इकोल टू 11 x अभी 11 इधर डिवाइड कर दो इसमें एक 0 और बढ़ गया एक 0 और बढ़ गया चूंकि multiply by 10 किया and divide by 11 कर रहे हैं यह आएगा आपका x इकोल टू 154 11 में जाता है 14 जा 1 जा 4 जा और फिर 40 जीरो तो यह आगया रुपीज इसमें कोई डाउट अगर है तो पूछिए स्वाल करने का मेथड डिफरेंट भी हो सकता है नो डाउट ऐसा सुरुनी की मेथड यही हो आप डिफरेंट मेथड इसमें कोई अपना मेथड है तो कि यस एनी डाउट इन दिस आपका हमवक रहेगा आप ट्राइ कीजिएगा आपको दिया है और संडे एट फॉर्टिफाइफ पीपल वेंट तो दुद्व आपको इसमें परसंडेज ट्रीज प्रेज करना है ठीक है तो तो तुद्व परसंडेज ट्रीफाइफ पीपल से जो गए थे और मंडे के दिन से जो जूग है तो आपको इसमें परसंडेज करना हैं कितना डिक्रीज हो रहा है in terms of people कितने लोग कम हुए decrease in terms of people और फिर वहाँ से आप decrease percentage find कर सकते हो ठीक है थर्ड है एक शॉपकीपर है जिसने 80 articles परचेस किये रुपीस 2400 के ठीक है और उसने इने बेचा at the profit of 16% आपको selling price find करना है एक article का ज्यान रखना आपको पहले जो price दिया है 2400 वो 80 articles के लिए है तो आप चाहो तो पहले वहाँ से एक single article का price find कर सकते हो ठीक है so third question see आपको given क्या है cost price of 80 articles is equal to rupees 2400 यहां से हम एक article का cost price find करेंगे therefore CP of one article this is equal to rupees 2400 divide by 80 तो एक article का cost price जो है वो rupees 30 आ गया okay के लिए अब इसे बेचा गया है 16% profit के एसाब से profit percent this is 16% profit percent जो है वो 16% है ठीक है profit आप find करो यह आएगा profit percent into cost price profit percent 16% है of मतलब into और यह 30 यह हो गया 16 upon 100 into 30 00 cancel you get 48 divided by 10 this is 4.8 यह profit है यह क्या है profit है ठीक है अब यहां से आप selling price find कर सकते हो selling price आता है cost price plus profit तो एक article का cost price सा 30 और प्लस यह 4.8 आ गया देखें कितना अंसर आ रहा है यहां है how is 49 strength yes 49 strength कैसे है आप यह पूछ रहे है इस अब तो 48 दिखा रहा है इसका उनलब सारे 47 प्रेजेंट है और एक मैं हूं इस रिष्टी आपका question है how is 49 strength मतलब हाँ यह लो आकृतिन आंसर दे दिया इसका अब यह कि कोई higher authority है जिन्होंने class को विजिट किया है ठीक है और आकृति का ध्यान है मतलब आकृति कह रहे ही vice principal सा रहे थे ओके चले अच्छी बात यह कि कि यहां मुझे 47 दिखाई दे रहा है sorry 48 अभी थोड़े दिर पहले मुझे दिखाई दे रहा था 49 आप पूछे रहे कि 49 strength कैसे हुआ मतलब उसका अगर vice principal सर थे तो अभी 48 था एक मैं हूं और 47 आपके class के मतलब इसका मतलब यह कि आपके class में सारे बच्चे प्रेजेंट है बाकी network इसे इदर उदर जो हुए हैं वो पता चल जाएगा ठीक है इसका अंसर आएगा रुपीज 34.8 yes any doubt in this